तो हेलो दोस्तों, नमस्कार, स्वागत है आपका फिर से वीडियो में। दोस्तों आज की वीडियो में देखने वाले हैं पादप में भोजन का स्थानांतरण कैसे होता है। तो चलिए दोस्तों देख लेते हैं कि मतलब पाजन पादप में भोजन का स्थानांतरण कैसे होता है। तो दोस्तों वीडियो काफ़ी इंटरेस्टिंग होने वाली है। दोस्तों आप लोगों में कंटिन्यू बने रहिए, क्योंकि दोस्तों आज के वीडियो में बहुत ही सरल और बुंदेली भाषा में समझने वाले हैं। दोस्तों आप लोग वीडियो में कंटिन्यू बने रहिए। तो दोस्तों यार आप लोगों ने कई बार देखा होगा कि मतलब पादपों में निर्मित भोजन, दोस्तों पादपों में निर्मित भोजन फ्लोएम द्वारा भंडारण अंगों जैसे जड़, फल, बीज तथा विकासशील हिस्सों में परिवर्तित होता है और इस क्रिया को स्थानांतरण कहते हैं। तो सबसे पहले अगर आप लोगों को मतलब परिभाषा पूछी जाए कि स्थानांतरण कहते किसे हैं, तो दोस्तों आप लोगों को केवल इतना लिखना है कि पादपों में निर्मित भोजन फ्लोएम तथा भंडारण अंगों जैसे जल, फल, बीज तथा विकसित हिस्सों में परिवाहित होता है, इस क्रिया को स्थानांतरण कहते हैं। यह कार्य चलान चालनी दोस्तों चालनी कोशिकाओं तथा सहचर कोशिकाओं द्वारा संपन्न होता है। भोजन कणों का परिवहन ऊपर तथा नीचे दिशाओं में होता है। स्थानांतरण की क्रिया एक सक्रिय क्रिया है जिसमें ऊर्जा का प्रयोग होता है। पदार्थों का स्थानांतरण पत्ती की कोशिकाओं या भंडारण के स्थान से फ्लोएम ऊतक में होता है। इसके लिए ऊर्जा की ऊर्जा की आवश्यकता होती है जो एटीपी के रूप में अणु से प्राप्त होती है। यह ऊर्जा परासरण दाब बढ़ाती है, परिणाम स्वरूप भोजन फ्लोएम के अंदर गति करता है। यह क्रिया भोजन का परिवहन पादपों में के समस्त हिस्सों में समस्त हिस्से में बनाए रखती है। तो दोस्तों आशा करता हूँ कि पादप में भोजन का स्थानांतरण कैसे होता है आप लोगों को वीडियो समझ में आएगी। वीडियो पर हमें लाइक ना शेयर करना, चैनल पर चैनल सब्सक्राइब करना भूलें। चलिए दोस्तों हम मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक नमस्कार, जय हिंद।